तो hello and welcome back to the my new video. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे top five best 5G and allrounder phone के बारे में, जो कि आपको तेरह हज़ार के अंदर में मिल जाएंगे, क्योंकि मार्केट में तेरह हज़ार के अंदर में बहुत ही कम ऐसे स्मार्टफोन है जो कि एक बढ़िया और बजट एंड एक ऑलराउंडर फ़ोन है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा। खैर मैंने हमेशा की तरह इन सारे फ़ोन को रैंक किया है इनके स्पेसिफिकेशंस के अनुसार से। जो मैंने पहले नंबर पर फ़ोन रखा है तो मेरे ख्याल से आप लोग को वही वाला स्मार्टफोन बाई करना चाहिए। तो इसके लिए आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। लास्ट में आपको पहले नंबर वाले फ़ोन के बारे में बताऊंगा। इन सभी स्मार्टफोन में आप लोग को कैमरा में ओ I S का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा, जिससे कि आपका वीडियो स्टेबलाइज रहेगा, ज़्यादा हिलेगा नहीं, और फोर के तक भी आप लोग वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। और उसी के साथ सिक्स थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी इन सभी फ़ोन में, और वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज वाला कर्व एमोलेड पैनल भी देखने को मिलेगा। पावरफुल प्रोसेसर तो रहेगा ही रहेगा। तो खैर ये सारा फीचर रहेगा, मैंने आपको पहले बता दिया। चलिए बात करते हैं हमारे लिस्ट के पाँचवें नंबर वाले फ़ोन के बारे में। तो गाइज़ मैंने जो पाँचवें नंबर पे फ़ोन रखा है, इस स्मार्टफोन में आप लोग को 120 हर्ट्ज वाला सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। ये फ़ोन है रेडमी का Redmi Note 12 5G। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में। तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन के साथ आता है ये फ़ोन, क्लीन डिज़ाइन है इस फ़ोन का, प्ला-, कंप्लीट प्लास्टिक बॉडी के ऊपर में बना हुआ यह फ़ोन। I P fifty four की रेटिंग भी दी हुई है फ़ोन में, तो ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। बाकी अगर कुछ अदर फीचर की बात करें तो सिंगल स्पीकर का सपोर्ट दिया हुआ है, जिसकी साउंड की क्वालिटी ठीक ठाक निकल कर आती है, मतलब कि कोई शिकायत वाली बात नहीं है। और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया हुआ है, जो कि काफ़ी फास्ट काम करता है। बाकी ये phone out of the box Android twelve के ऊपर में रन करते हुए मिल जाएगा। थोड़ा सा ये पुराना फ़ोन है लेकिन बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस की full H D plus super AMOLED display देखने को मिलता है इस स्मार्टफोन में, one hundred twenty hertz higher refresh rate के साथ, और ट्वेल्व हंड्रेड नीट्स तक का पीक ब्राइटनेस भी दिया हुआ है। तो धूप वगैरह में भी स्क्रीन विजिबल रहेगा और कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे दिखाई देते हैं डिस्प्ले में। डिस्प्ले की क्वालिटी सही है और इस डिस्प्ले के ऊपर में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी दिया हुआ है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी में चार चांद लग जाते हैं, जिससे कि कोई शिकायत वाली बात नहीं आती है। अगर प्रोसेसर की बात करें तो इस फ़ोन में स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर दिया हुआ है, स्नैपड्रैगन फोर जेन वन, जो कि एक काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, वो भी इस प्राइस रेंज में। छः नैनोमीटर में बना हुआ यह प्रोसेसर है। तीन लाख सत्तर हज़ार के करीब इसका अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। तो बैटल ग्राउंड्स गेम अगर आप लोग लो टू मीडियम सेटिंग पे खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी डेली लाइफ यूज में बिल्कुल ही एक स्मूथ एक्सपीरियंस रहता है इस फ़ोन के साथ। RAM type L P D D R four X दिया हुआ है और storage type U F S two point two दिया हुआ है। अगर कैमरा सेटअप की बात करें तो बैक के साइड में मिलता है ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें कि 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया हुआ है। इसके मेन कैमरे से maximum full H D thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो और फ्रंट में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है, उससे भी maximum full H D thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। कैमरा ठीक ठाक दिया गया है, काफ़ी अच्छा performance करता है ये। डे लाइट में काफ़ी अच्छे अच्छे फोटो निकल करके आते हैं। ये एक बजट फ़ोन है तो कैमरा ठीक ठाक है। बाकी फाइव थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी दी हुई है फ़ोन में और उसको चार्ज करने के लिए बॉक्स में थर्टी थ्री वाट का चार्जर दिया हुआ है। तो एक घंटे बीस मिनट में बैटरी फुल चार्ज हो जाती है और एक दिन का नॉर्मल यूजेस पे बैटरी बैकअप भी आपको मिल जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा।
बात करते हैं हमारे लिस्ट के चौथे नंबर वाले फ़ोन के बारे में। तो मैंने जो चौथे नंबर पे फ़ोन रखा है, इस स्मार्टफोन का काफ़ी अच्छा डिज़ाइन और काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर के साथ आता है ये फ़ोन, और ये भी एक All-Rounder फ़ोन है। ये फ़ोन है रियलमी का Realme 12x 5g। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में। तो काफ़ी अच्छा और काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन के साथ आता है ये फ़ोन, और I P fifty four की रेटिंग भी दी हुई है, तो ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। बाकी आप लोग डिज़ाइन देख सकते हो, और डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट दिया हुआ है, जिसकी साउंड की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया हुआ है, जो कि काफ़ी फास्ट काम करता है। और ये phone out of the box Android 14 के ऊपर में रन करते हुए मिल जाएगा। काफ़ी न्यूली स्मार्टफोन लॉन्च है ये, मतलब कि काफ़ी जल्दी ये लॉन्च हुआ है, ये नया फ़ोन है ये। और बात करते हैं अगर डिस्प्ले की, तो 6.72 इंचेस की एक full H D plus I P L L C D display दी गई है। ये एक एल सी डी डिस्प्ले है, यही थोड़ी सी कमी हो जाती है। बाकी इसके अंदर भी 120 हर्ट्ज का हायर रिफ्रेश रेट दिया हुआ है और 950 निट्स तक का पीक ब्राइटनेस भी दिया हुआ है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है, कोई शिकायत वाली बात नहीं है, बस एमोलेड होता तो थोड़ा और अच्छा होता। चलिए बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में। तो इस स्मार्टफोन में काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर दिया गया है, MediaTek Dimensity six thousand one hundred plus processor दिया गया है, जो कि एक फाइव जी प्रोसेसर तो है ही, सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ यह प्रोसेसर है और चार लाख बीस हज़ार के करीब इसका अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। तो बैटल ग्राउंड्स गेम में अगर आप लोग मीडियम सेटिंग पर लंबे टाइम तक खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा और डेली लाइफ यूजेज में भी बिल्कुल ही एक स्मूथ एक्सपीरियंस रहेगा। बाकी RAM type L P D D R four X और storage type U F S two point two दिया हुआ है। कैमरा सेटअप की बात करें तो इस फ़ोन के बैक के साइड में मिलता है डुअल कैमरा सेटअप, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और ये ई I S support के साथ आता है। एक होता है ओ I S और ये है ई I S, तो इसमें ई I S का सपोर्ट दिया हुआ है। बाकी 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया हुआ है। इसके मेन कैमरे से maximum full H D thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो और फ्रंट में भी 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है, उससे भी maximum full H D thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो आप लोग। कैमरा ठीक ठाक है, ज़्यादा अच्छा नहीं है और ज़्यादा बुरा भी नहीं है इस फ़ोन का। प्रोसेसर के अनुसार से, मतलब कि प्रोसेसर जो दिया हुआ है ना उसके अनुसार से इमेज प्रोसेसिंग करके काफ़ी अच्छा देता है, वो भी इस प्राइस रेंज में। थोड़ा सा अच्छा कैमरा है इसका पिछले वाले स्मार्टफोन से। बाकी फाइव थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी दी हुई है और उसको चार्ज करने के लिए बॉक्स में ही आपको 45 वाट का चार्जर मिल जाएगा। तो एक घंटे 10 मिनट में बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी और एक दिन का बैटरी बैकअप आसानी से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। चलिए बात करते हैं अब हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर वाले फ़ोन के बारे में। तो गाइज मैंने जो तीसरे नंबर पे स्मार्टफोन रखा है, इस स्मार्टफोन का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है और ये भी एक All-Rounder फ़ोन है। ये फ़ोन है वीवो की तरफ से vivo t3x 5g। चलिए बात करते हैं इसके बारे में। तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन के साथ आता है ये फ़ोन, कंप्लीट प्लास्टिक बॉडी के ऊपर में बना हुआ है और इस स्मार्टफोन में I P sixty four की रेटिंग दी हुई है। तो ये काफ़ी अच्छी और बढ़िया बात हो जाती है फ़ोन के लिए। पानी वगैरह का छींटा पड़ जाता है तो उससे फ़ोन में कोई दिक्कत नहीं होगा। और स्पीकर की बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट दिया हुआ है फ़ोन में, जिसकी साउंड की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का भी सपोर्ट दिया हुआ है, जो कि काफ़ी फास्ट काम करता है। और ये phone out of the box Android 14 के ऊपर में रन करते हुए मिल जाएगा।
ये चलिए बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो 6.72 इंचेस की full H D plus I P L L C D display देखने को मिलता है इस फ़ोन में। एल सी डी डिस्प्ले है लेकिन इसके अंदर भी 120 हर्ट्ज का हायर रिफ्रेश रेट दिया हुआ है, तो जो कि गेमिंग के टाइम पे आपका हेल्प करेगा। और 1000 निट्स तक का पीक ब्राइटनेस दिया हुआ है, तो धूप वगैरह में भी स्क्रीन विजिबल रहेगा आसानी से, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और डिस्प्ले के ऊपर में पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन दिया हुआ है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी ठीक दी गई है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर प्रोसेसर की बात करें तो इस स्मार्टफोन में भी snapdragon six gen one processor दिया हुआ है, जो कि एक चार नैनोमीटर पे बना हुआ प्रोसेसर है। साढ़े पाँच लाख के करीब इसका अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। तो मतलब कि आप लोग गेमिंग जो बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह की बात कर ले तो उसको हायर सेटिंग पे खेल सकते हो कुछ देर के लिए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी लंबे टाइम तक खेलना है तो आप लोग मीडियम सेटिंग पे बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह लंबे टाइम पर खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। RAM type L P D D R four X दिया हुआ है और storage type F S two point two दिया हुआ है, तो डेली लाइफ यूजेज में भी कोई दिक्कत लेकर के स्मार्टफोन नहीं आएगा। कैमरा सेटअप की अगर बात करें तो इस स्मार्टफोन के बैक के साइड में डुअल कैमरा सेटअप दिया हुआ है, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का main camera E I S support के साथ और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया हुआ है। इसके मेन कैमरा से मैक्सिमम फोर के थर्टी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो और फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है, उससे भी maximum full H D thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और वीवो का फ़ोन है तो इसका कैमरा थोड़ा सा बढ़िया आपको देखने को मिल जाता है सभी फ़ोन के मुकाबले, तो इसका कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा सही है। बात करते हैं बैटरी की, तो सिक्स थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी दी हुई है फ़ोन में और उसको चार्ज करने के लिए आपको चौवालीस वाट का चार्जर दिया हुआ है बॉक्स में, जो कि डेढ़ घंटे में बैटरी को फुल चार्ज कर देता है और नॉर्मल यूजेज पे आपको दो दिन का बैटरी बैकअप में आसानी से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। तेरह हज़ार के अंदर में आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी बैटरी दी गई है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है ये। चलिए बात करते हैं हमारे लिस्ट के अगले नंबर वाले फ़ोन के बारे में। तो गाइज़ मैंने जो दूसरे नंबर पे फ़ोन रखा है, इस स्मार्टफोन में आप लोग को 120 हर्ट्ज वाला एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है और इसके कैमरे से आप लोग 4K तक वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर पाओगे। बाकी बारह से तेरह हज़ार के अंदर में ये एक ऑलराउंडर फ़ोन है। ये फ़ोन है सैमसंग की तरफ से, एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन है, Samsung Galaxy F thirty four five G. चलिए बात करते हैं इसके बारे में। तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन के साथ आता है, सिंपल डिज़ाइन के साथ आता है ये फ़ोन। प्लास्टिक की बॉडी दी हुई है बैक के साइड में। और कुछ अदर फीचर के बारे में बात करें तो सिंगल स्पीकर का सपोर्ट दिया हुआ है, लेकिन उसकी साउंड की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया हुआ है, तो ये मतलब कि काफ़ी फास्ट काम करता है। और ये phone out of box Android thirteen के ऊपर में रन करते हुए मिल जाएगा। बाकी चार साल तक आपको ओएस का अपडेट देखने को मिलेगा और पाँच साल तक सिक्योरिटी अपडेट भी देखने को मिलेगा। और इसमें एक और फीचर मिलता है ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग करके, तो जिसके कि आपको सामने वाले का पता नहीं चल जाएगा और उसके कॉल आप लोग चुपके से रिकॉर्ड भी कर सकते हो, बाकी सारे फ़ोन में पता चल जाता है। चलिए बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो 6.5 इंचेस की एक full H D plus super AMOLED display दी गई है इस फोन में 120 हर्ट्ज हायर रिफ्रेश रेट के साथ।
आपको 1000 नीट्स तक का पीक ब्राइटनेस भी दिया हुआ है। एक तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, ऊपर से 120 हर्ट्ज का हायर रिफ्रेश रेट भी दिया हुआ है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है। कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे दिखाई देते हैं और स्पेशली सैमसंग के जो फ़ोन होते हैं ना, इनके डिस्प्ले और कैमरा काफ़ी बढ़िया होते हैं, क्योंकि ये डिस्प्ले जो होता है ना, ये आईफोन में भी लगाते हैं। सैमसंग का ही डिस्प्ले आईफोन में भी लगा होता है। बाकी डिस्प्ले में H D R ten plus wide one L one ये सब कुछ का सपोर्ट दिया हुआ है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी दिया हुआ है डिस्प्ले के ऊपर में। डिस्प्ले की क्वालिटी में कोई शिकायत नहीं है। अगर प्रोसेसर की बात करें तो इस स्मार्टफोन में सैमसंग का खुद का प्रोसेसर है सैमसंग एक्सिनोस ट्वेल्व एट्टी, जो कि एक फाइव जी प्रोसेसर है। पाँच नैनोमीटर के बना हुआ प्रोसेसर है। चार लाख अस्सी हज़ार के करीब इसका अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। ठीक ठाक प्रोसेसर है ये, गेमिंग के मामले में कोई दिक्कत लेकर के नहीं आएगा। मतलब कि आप लोग हायर सेटिंग पे गेम नहीं खेल सकते हो, बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह, लेकिन मीडियम सेटिंग पे खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी RAM type L D D R four X दिया हुआ है और storage type F S two point two दिया हुआ है। और इस फ़ोन में आप लोग वर्चुअली एट जी बी तक रैम भी बढ़ा सकते हो। ये स्टोरेज वाला लफड़ा है, स्टोरेज घटा करके आप लोग रैम बढ़ा सकते हो। तो ये थोड़ी सी अच्छी बात हो जाती है फ़ोन के लिए, आप लोग रैम बढ़ा सकते हो। लेकिन चलिए बात करते हैं कैमरा के बारे में। तो इस स्मार्टफोन के बैक के साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया हुआ है, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और ये ओ I S support के साथ आता है। भाई सैमसंग वालों ने इस फ़ोन के अंदर भर भर के फीचर दिए गए हैं। चलिए बात करते हैं आगे। तो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया हुआ है और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया हुआ है। इसके मेन कैमरे से मैक्सिमम फोर के थर्टी एफ तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तेरह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, उससे भी maximum full H D thirty F तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, सैमसंग का डिस्प्ले कैमरा बहुत ही अच्छे होते हैं। बाकी इस स्मार्टफोन में भी सिक्स थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी दी हुई है। आपको पच्चीस वाट का चार्जर तो बॉक्स में मिलेगा नहीं, आपको चार्जर अलग से खरीदना पड़ेगा। तो अलग से खरीदिएगा तो आपको डेढ़ घंटे में बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी और एक दिन का मतलब एक दिन का नहीं, दो दिन का बैटरी बैकअप आपको आसानी से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। चलिए बात करते हैं हमारे लिस्ट के पहले नंबर वाले फ़ोन के बारे में। फाइनली बात करते हैं हमारे लिस्ट के पहले नंबर वाले फ़ोन के बारे में। तो ये कंप्लीट एक All-Rounder Phones है और ये फाइव जी फ़ोन है। ये फ़ोन है मोटोरोला का moto G sixty four five G. काफ़ी सिंपल डिज़ाइन के साथ आता है ये फ़ोन, ऐसा भी नहीं है कि अच्छा डिज़ाइन नहीं है, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है इस फ़ोन का। कंप्लीट प्लास्टिक की बॉडी दी हुई है और I P fifty to की रेटिंग दी हुई है फ़ोन में। कुछ अदर फीचर के बारे में बात करें तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया हुआ है, जो कि काफ़ी फास्ट काम करता है, और डुअल स्टीरियो स्पीकर भी दिया हुआ है, जिसकी साउंड की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है। और ये डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ आता है, जिसकी साउंड की क्वालिटी आप लोग समझ सकते हो कितनी ज़्यादा सही होगी। और ये phone out of box Android 14 के ऊपर में रन करते हुए मिल जाएगा। अगर डिस्प्ले की बात करें तो 6.5 इंचेस की full H D plus I P L L C D display दी गई है इस फ़ोन के अंदर, जिसके अंदर आप लोग 120 हर्ट्ज़ का हाई रिफ्रेश रेट भी दिया हुआ है और 560 नीट्स तक का पीक ब्राइटनेस भी दिया हुआ है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी ठीक ठाक दी गई है। एक All-Rounder Phones है तो इस स्मार्टफोन में ऐसा नहीं है कि केवल डिस्प्ले ख़राब है तो सब कुछ ख़राब होगा, डिस्प्ले की क्वालिटी ठीक है, बाकी और ज़्यादा फीचर दिए गए हैं, आपको आगे बताता हूँ, चलिए जान लीजिए। इतना जान लीजिए डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी दिया हुआ है और H D R ten plus wide में इलेवन ये सब कुछ का भी सपोर्ट दिया हुआ है।
बात करते हैं अगर कैमरा की, तो बैक के साइड में 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा दिया हुआ है ओ I S support के साथ, और दूसरा जो है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया हुआ है। इसके मेन कैमरे से maximum full H D thirty F P S तक आप लोग वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है, उससे भी आप लोग maximum full H D thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। कैमरा इस फोन का बहुत बहुत ही बढ़िया है, काफ़ी अच्छे फोटो और वीडियो निकल करके आते हैं। अगर प्रोसेसर की बात करें तो इस स्मार्टफोन में MediaTek Dimensity seven zero two five वाला प्रोसेसर दिया है, जो कि काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है, फाइव जी प्रोसेसर है, छः नैनोमीटर पे बना हुआ प्रोसेसर है। पाँच लाख के करीब इसका अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। तो यानी कि आप लोग इसमें बैटल ग्राउंड्स गेम वगैरह भी खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा, और डेली लाइफ यूजेज में भी बिल्कुल ही स्मूथ एक्सपीरियंस रहता है इस फ़ोन के साथ। बाकी इसमें वर्चुअली रैम आप लोग बढ़ा सकते हो, RAM type L P D R four X दिया हुआ है और storage type U F S two point two दिया हुआ है। अगर बैटरी की बात करें तो इस वाले स्मार्टफोन में भी आपको same six thousand M H की एक बड़ी बैटरी दी हुई है और तैंतीस वाट का चार्जर आपको बॉक्स में मिल जाएगा, जो कि डेढ़ घंटे में बैटरी को फुल चार्ज कर देगा और आपको नॉर्मल यूज पे दो दिन का बैटरी बैकअप भी मिल जाएगा, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी मैंने आपको सब कुछ स्मार्टफोन के बारे में बता दिया, सारे स्मार्टफोन के बारे में बता दिया, लेकिन मेरे ख्याल से आप लोग को पहला नंबर वाला और दूसरा नंबर वाला फ़ोन को बाई करना चाहिए। इन्हीं दोनों स्मार्टफोन में से कोई एक स्मार्टफोन आप लोग बाई कर लीजिए। बाकी आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलेंगे किसी अगले नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।